कितने लोग हैं यहाँ पे? देखो यहाँ से चार हजार की आवाज आ रही है, तो चार हजार लोगों की आवाज नहीं आ रही है। लेकिन गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप लोग? मस्त है क्योंकि बीबी साथ बैठी है ना, तो हम भी मस्त है क्योंकि हम भी आज वाइफ को लेके आए हैं। और वैसे तो हम लोग रोज बोलते हैं, इस बार हम लोग थोड़ा कम बोलेंगे क्योंकि इनको हमको चांस देना है बोलने के लिए। क्योंकि देखो, कोई भी आप लोग फिल्म देखते हैं ना, जब आप फिल्म देखते हो ना तो आपको एक आधा पिक्चर जब हिट होता है ना तो आपको लगता है क्या हीरो है क्या हीरोइन है, बराबर है कि नहीं? लेकिन असल में जो पिक्चर हिट होता है ना वो किसकी वजह से होता है? किसकी वजह से होता है? ना हीरो के वजह से होता है ना हीरोइन की वजह से होता है, वो जो पर्दे के पीछे होते हैं इनकी वजह से होता है, राइट? तो आज ये भले ही मेरी हीरोइन है, लेकिन घर में ये पर्दे के पीछे है ना। हम लोग फील्ड पे रहते हैं लेकिन पर्दे के पीछे कौन रहता है? तो जो सपोर्ट रहता है वाइफ का वो ये बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मैं हमेशा बोलता हूं, हर मेरी मीटिंग में बोलता हूं कि जब आप शादी करते हो ना, आप तो पूरी बारात लेके जाते हो और वो बेचारी अकेली आपके साथ आती है ना, और क्या-क्या छोड़ के आती है? क्या छोड़ के आती है? सब कुछ छोड़ के आती है। इतना छोड़ के आती है कि वो आपके लिए उनका नाम भी बदल देती है। तो इतना त्याग अगर कोई आपके लिए कर सकता है तो ये जिम्मेदारी आपकी बनती है कि उनको वो सारी चीजें दे जो उन्होंने शायद कभी सोचे भी नहीं रहेगी। तो यही चीज netsurf आपके साथ, आपको, आपको साथ लेके आपको करने का मौका देता है। मेरे साथ भी हुआ है, मैं शायद फिर कभी आपसे बात करूंगा, लेकिन आपकी तालियों के बीच मैं इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं my beautiful wife Meenakshi Kulkarni.
Good afternoon, कैसे हो आप? Are you excited? I am also very excited to see you all here in such a large number. कोई कोई तो नीचे भी बैठे हैं। आप सबको देख के मुझे अपने पुराने दिन याद आ गए, जब हमने netsurf की शुरुआत की थी 2001 में। तब, अ, हम दोनों इंजीनियर हैं, हम दोनों जॉब करते थे। मेरे शादी को 5 साल हुए थे, हमें एक बेटी भी थी। लेकिन सचिन को, अ, बार-बार ऐसा लगता था कि मेरे सपने बहुत बड़े हैं, मुझे कुछ अलग करके दिखाना है।
तो एक दिन अचानक उन्होंने आके मुझे बोल दिया कि मैंने जॉब छोड़ दिया है और मैं netsurf नेटवर्किंग का काम करने वाला हूँ। तो पहले तो नाम सुन के मुझे लगा कि सॉफ्टवेयर का कंपनी है तो अच्छा है। तो उन्होंने बोला सॉफ्टवेयर का कंपनी नहीं, ये नेटवर्क मार्केटिंग है, इसमें मार्केटिंग करना पड़ता है और वो भी कंप्यूटर कोर्स के कोर्सेज का मार्केटिंग था। शुरू में मुझे लगा कि ठीक है, इसी बहाने कंप्यूटर कोर्स भी पूरा हो जाएगा, तो मैंने कुछ बोला भी नहीं। बाद में अभी उसी दौरान मेरे ससुर जी का भी ट्रांसफ़र हो गया था, तो हमारी बेटी की पूरे संभालने की पूरी जिम्मेदारी हमारे ऊपर आ गई। तो इनका तो कुछ आने जाने का टाइम फिक्स ही नहीं था और मेरा तो फिक्स था। मैं सुबह साढ़े सात बजे ही जॉब पे जाती थी। तो जब भी मैं जॉब पे जाती थी तो ये बाद में हमारे बेटी को पड़ोसियों के पास रख के जाते थे। ऐसे ही दिन बीत रहे थे। बेटी का स्कूल का एडमिशन भी करवाना था, तो आ, इनका तो कुछ फिक्स नहीं था आने जाने का, तो मैंने खुद से ही करवा दिया था स्कूल का एडमिशन। बाद में एक दिन मैंने छुट्टी ले लिया, तो उन्होंने पूछा मुझे आज छुट्टी क्यों ली, तो मैंने उन्हें बता दिया कि आज स्कूल का फर्स्ट डे है, आपका बेटी का एडमिशन हुआ है और उसको स्कूल भेजना है। तो ऐसे ही दिन जा रहे थे। तो बाद में मेरे सेकंड प्रेगनेंसी की वजह से मैंने जॉब छोड़ दी। अभी पूरी टेंशन शुरू हो गई, क्योंकि जो इनकम आता था वही बंद हो गया था। अभी कैसे काम करे कुछ समझ में नहीं आ रहा था और इनसे पूछो तो इनका कुछ मुझे मालूम भी नहीं था कि इनके प-, इनको पैसा मिलता है नहीं मिलता। तो पहले तो मैंने सब बाई को बंद करवा दिया। बाई को बंद करवाने के बाद ससुर जी भी बहुत गुस्सा हो गए कि तुम दोनों का क्या चल रहा है। तो मुझे इतना ही मालूम था कि मेरा इनकम तो अभी जो है वही संभाल के खर्च करना पड़ेगा, लेकिन इनका तो मुझे कुछ मालूम नहीं था। तो एक दिन इनसे पूछ लिया कि अभी आपको ये काम करके एक साल होने को आया है, तो आपको कुछ पैसे मिलते हैं क्या? तो उन्होंने बोला हाँ मुझे भी पैसे मिलते हैं, लेकिन मैं अभी टीम पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ। देखो जैसे बिल्डिंग बनवाने के लिए फाउंडेशन ज़रूरी रहता है और बाद में उसके ऊपर बिल्डिंग बनती है, वैसे ही अभी टीम पे खर्च करना पड़ेगा। टीम अच्छी लग गई तो बाद में ही तुम्हें अच्छे पैसे मिलेंगे। बाद में इन्होंने मुझे आठ उन्नीस का प्लान बोल दिया। वो प्लान सुनते ही मुझे ऐसा लगा इतना पैसा कभी मिल सकता है। तो ये सोचते समय मैंने मुझे ऐसा लगा जब हाथ में आएगा तो अपना, नहीं तो सपना। <laughs> तो सच में ऐसा हो गया तो मेरी सारी परेशानियां भी ख़त्म हो जाएगी और मुझे कुछ काम भी नहीं करना पड़ेगा। तो और एक बात भी समझ में आ गई कि मुझे ही अभी घर चलाना है। तो मैंने इनसे तो मैंने बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट बेचना शुरू कर दिए। मैं घर घर जाके रोज़ तीन घंटे इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट बेचती थी। जब भी किसी घर में जाओ और उन्होंने पूछा कि तुम्हारे हस्बैंड क्या करते हैं, तो आ, मैंने अगर नेटवर्क मार्केटिंग बोला तो वो तुरंत शुरू हो जाते थे कि अरे बेटा अपने हस्बैंड को समझाओ, ये लोग पहला काम करवा के लेते हैं और जब पैसा मिलने का टाइम आता है तब भाग जाते हैं, बहुत से फ्रॉड कंपनी रहती है, देखो तुम्हारा। इससे भी बड़ी दिक्कत मुझे ये थी कि जब मैं ऐसा काम करती थी घर घर जाके तो मेरे रिलेटिव्स और मेरा फ्रेंड सर्कल ने मुझसे दूरी बनानी शुरू कर दी थी। उनको ऐसा लग रहा था कि तुम्हारा स्टेटस क्या है और तुम क्या काम कर रही हो, खुद के हस्बैंड को बोलती क्यों नहीं कि ढंग का काम करे। तो इसके वजह से मैं बहुत उदास रहने लगी थी। उसके बाद एक दिन इसने सचिन ने मुझे समझाया कि देखो वक्त के साथ हमारे हालात भी बदल जाएंगे, हालात बदलने के बाद उनका नज़रिया भी बदल जाएगा। तो धीरे धीरे हमारी हालात सच में बदलने लगी थी। अभी ऐसा लगने लगा था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन उसके बाद सचिन का एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट की वजह से उसे छः महीना घर में आराम करना पड़ा, लेकिन तब तक हमारी टीम लग चुकी थी, तो उसके वजह से पैसों की कभी भी दिक्कत नहीं आई ना। हमारा हॉस्पिटल का खर्चा भी, हॉस्पिटल का हमारा सारा खर्चा भी हमारे चेक से ही गया। और एक्सीडेंट के बाद एक साल में ही हमने खुद का घर ले लिया था। जहाँ हम रहते थे वहाँ तो मोस्टली जॉब वाले लोग रहते थे, तो उनका लाइफस्टाइल और हमारे लाइफस्टाइल में बहुत फ़र्क था। उनका जैसे संडे टू संडे वो अपने बच्चों को पार्क में लेके जाया करते थे और हम हमें जब टाइम मिला तब बच्चों को पार्क में लेके जाया करते थे, कभी घूमने लेके जाया करते थे। वो एक आध बार साल में एक आध बार टूर करवा के लाते थे, हम साल में दो तीन बार टूर करवाते थे क्योंकि क्लब netsurf था। और हमारा साल में एक आध बार फॉरेन टूर भी हो जाता था। मुझे आज भी याद है जब हमारा पहला फॉरेन टूर था मलेशिया, तब मेरी छोटी बेटी पाँच साल की थी और बड़ी बेटी दस साल की।
तो जब हम जा रहे थे तो पूरे मोहल्ले वाले, कॉलोनी वाले और रिलेटिव सब मुझे मिलने आए थे, क्योंकि उनमें से कभी कोई फॉरेन ही नहीं गया था। तो उन सबको बहुत अच्छा लग रहा था कि कितना अच्छा चल रहा है तुम सबका, वो भी सिर्फ netsurf की वजह से। बाद में हमने हमारी दूसरी गाड़ी ले ली, सफारी। वो जिस बिल्डिंग में हम रहते थे वहाँ पे सफारी को पार्क करने के लिए थोड़ा बड़ा पार्किंग लगता है, लेकिन पार्क करने के लिए उधर वैसी जगह नहीं थी, उतना बड़ा पार्किंग नहीं था। तो हमने अपना खुद का दूसरा घर ले लिया 2000 स्क्वायर फीट का। और ये सब मुमकिन हुआ सिर्फ netsurf की वजह से, क्योंकि जब मैं तलेगांव से पूना शिफ्ट हुई थी तब मैंने रेंट पे जो हाउस लिया था वो 180 स्क्वायर फीट का था, और आज खुद का 2000 स्क्वायर फीट का घर है मेरा, वो भी लाविश सोसाइटी में। जो लड़की का एडमिशन मैंने खुद करवाया था, मेरी बड़ी बेटी का, तब मैंने सोचा था कि जिस स्कूल का फीस कम हो उसी स्कूल में मैं एडमिशन लूँ, और आज वही लड़की मेरी सिंगापुर से ग्रेजुएट करके मल्टीनेशनल जॉब पे लग गई है। ये सब मुमकिन हुआ है सिर्फ netsurf और हमारी टीम की बदौलत। मेरे बहुत से रिश्तेदार बिजनेसमैन हैं, लेकिन वो भी लाइफ में इतना एंजॉय नहीं कर पाते जितना हम करते हैं, क्योंकि उनके पास पैसा तो है लेकिन समय नहीं, और हमारे पास समय, हमारे पास वो दोनों ही है, पैसा और समय, समय का फ्रीडम सिर्फ netsurf और टीम की वजह से। जो लोग पहले सचिन को बुरा भला कहते थे, वही लोग आज सचिन के बारे में मुझे कहते हैं, तुम्हारे हस्बैंड ने ये प्रूव कर दिया है कि नाकामयाब लोग अपने फैसले दुनिया की डर से बदल देते हैं, लेकिन कामयाब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं। Thank you, thank you so much.
So एक बार जोरदार तालियां मीनाक्षी के लिए और जितने भी फीमेल्स यहाँ पे बैठी है उन सभी के लिए भी जो अपने हस्बैंड को इस तरीके का सपोर्ट करती है। मुझे याद, आज भी याद है, क्योंकि अभी वहाँ खड़ा रह के कुछ काम नहीं था तो बहुत फ्लैशबैक में जा रहा था कि कितना तकलीफ मैंने इसको दिया है। फिर कभी फुर्सत से मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इतना ही कहूँगा जाते जाते कि ये जो भी करते हैं ना, आपके हस्बैंड जो भी करते हैं या जो अस्मिता बैठी है, वो जो भी आज काम कर रही है, जो भी हार्डवर्क कर रही है, ये आपकी और आपके परिवार की खुशहाली के लिए कर रहे हैं। आगे आने वाला आपका समय अच्छा हो इसलिए कर रहे हैं। तो थोड़ा उनको सपोर्ट कीजिए, उनकी हौसला अफजाई कीजिए और उन्हें वो सारी चीज़ें देखो, बाहर हमको लोग मार्केट में बहुत नेगेटिव मिलते हैं, तो घर आने के बाद उन इतना तो ख्याल करिए कि ये लोग अगले दिन जब वापस काम पे जाए तो वही उत्साह, वही मोटिवेशन के साथ जाए। और ये आप बैक स्टेज वाले लोग कर सकते हैं, यानी पर्दे के पीछे के कलाकार कर सकते हैं, यानी आप सब फीमेल्स कर सकते हैं। So wishing you all the best and very much thank you very much.